हेलो दोस्तों आज तो मार्केट ने अपना अलग ही रंग दिखा दिया मार्केट इतनी तेजी से उपर गया जिससे लगबग आज आज आपको हर सेक्टर में जैसे सैंसेक्स, निफ्टी, बैंक्स या फिर रियल इस्टेट सब आपको हर रिशान में देखने को मिलेंगे आज जिस हिसाब से मारकेट उपर गया, तो इससे बहुत सारे लोगों को अच्छा मुनाफ़ा भी मिला, लेकिन कल का महल कुछ अलगी था, जैसे कि अगर हम कल अमेरिकन मार्केट की बात करें, तो जिस हिसाब से वो नीचे गिर रहा था, तो इस हिसाब से लग रहा था कि हमारा मार्केट भी इससे काफी ज़्यादा इफेक्टेट रहेगा बट यहाँ पर अमेरिकन मार्केट ने भी कल अच्छी रिकावरी कर ली और यहाँ पर हम कह सकते हैं कि सबसे बड़ा अगर किसी को नुकसान हुआ है तो डेफनेल्टी बियर वालों का ही हुआ है इसका कारण भी यहीं है कि कल रास्ते ही अमेरिकन मार्केट रिकावरी करने लगा था और जिसके बाद आज हमारा मार्केट एकदम से यहाँ पर तेजी देखते हुए हमको मिली और दोस्तो इसे लॉंग टर्म इन्वेस्टर को यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को भी मिला है और अगर हम बुल वर्सिस बियर की बात करें तो अभी के लिए फिलहाल तो बियर वाले हम ग्लोबल मार्केट की बात करें तो वह भी अभी ग्रीन सिंग्नल पर हमें देखने को मिल रही थैंचि काम करता है बट सरकार बहार बात गेम लिंग के उपर कुछ न खुछ रिये See स्टरक्शन लेकर आती रहती है एंड इसी चीज के चलते हुए काफी बार इसमें हम लोगों को बड़ी बड़ी गिरावट भी देखने को मिलती रहती है हलाकि सरकार ने जो बीच में GST वाला जो फैसला लिया था इस चीज के चलते नजारा टेग के उपर इतना कोई बड़ा नेगेटिव इफेक्ट नहीं आया अभी कि अगर हम बात करें तो नजारा टेग ने यहाँ पे 15.86% का स्टेक यहाँ पे एक्वैर किया है स्टेंड में लगबग 18 करोर में तो ग्लोबल नेवल पे एक्सपेंशन भी हम लोगों को इनका फिलहाल तो देखने को मिल रहा है अगर हम बात करते हैं इंडियन एनर्जी एक्सपेंशन लिमिटेट की तो दोस्तो इसमें आपको दो प्रतिशत की तेजी देखने को मिलेगी और इसके पीछे का पी रीजन है एंटिक राइजस जो अभी सोच रहे हैं कि इसमें अभी 20 प्रतिशत का और भी अपसाइट देखने को हमें मिल सकता है तो दोस्तो इस टॉक मार्केट पी नजर बनाए रखने के लिए हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए बस इतना है